नमस्कार दोस्तों, Maurya auto repairs के नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, आज हमारे सामने बहुत सी भाइयों के कमेंट पे आज मैं इस वीडियो को बनाने जा रहा हूं कि बाइक का अगर किक जो है हार्ड पड़े, बहुत ही ज़्यादा जो कम इसका किक जो हार्ड रहे, जैसे कि बुजुर्ग व्यक्ति हैं जो ज़्यादा एज के व्यक्ति हैं वो किक को नहीं मार पाते हैं, या जो है अभी ज़्यादा जब हार्ड हो जाता है किक तो उसको मारने में भी हम लोगों को भी थोड़ा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि अगर जो जो भाई किक को बराबर यूज करते हैं उनको तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस होता है, जो अभी नई गाड़ी सीख रहे हैं अभी चलाने के लिए उनके लिए बहुत ही ज़्यादा टिपिकल हो जाता है इसी तरह की गाड़ियों को चलाना। तो I hope इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलेगा। वीडियो अगर ज़रा से भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, साथ में चैनल पर पहली बार आए फ्रेंड तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर बाइक से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। गाइस, आज हमारे सामने इस इस तरह की प्रॉब्लम आई है कि बाइक का जो है किक जो हार्ड बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हार्ड पड़ रहा है, तो ये किस रीजन से होता है। चलिए मैं इसको प्रॉब्लम को पहले मैं आपको दिखाता हूँ, समझाता हूँ कि आखिर में होता क्या है ये और ये क्यों होता है। तो उसका मेन रीजन ये जो होता है यहाँ पे जो है कंप्रेशन हार्ड बनना। अगर आपकी बाइक का कंप्रेशन हार्ड बनेगा तो जिससे क्या होगा कि आपकी बाइक में इस तरह की प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। और ये इसको किस तरह से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं इसको भी हमें जानना है, और इसको हम ठीक करने के लिए भी मैं आपको बताऊंगा कि कहां से आप ठीक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में बढ़ते हैं। तो मेन जो होता है आपका किक लगने का यहाँ पे जो होता है वो मेन होता है कि वाल्व क्लियरेंस सेटिंग का। अगर आपके बाइक का वाल्व क्लियरेंस का सेटिंग अच्छा नहीं है तो जिससे क्या होगा आपकी बाइक का यहाँ पे जो है ये किक जो है बहुत ही हार्ड पड़ेगा, क्योंकि अगर आपके बाइक का यहाँ पे वाल्व जो रॉकर वाल्व पे यहाँ पे जो चिड़िया लगता है जिसको हम टैपिट बोलते हैं, टैपिट अगर आपकी बाइक का लूज रहता है तो इस इस, इस कंडीशन में क्या होता है कि बाइक का कंप्रेशन पूरी तरह से एकदम हार्ड तरीके से बन जाता है। और जब हम किक को लगाते हैं तो हमें एक लगाने में उसका जो पिस्टन आगे पीछे करने में बहुत ही ज़्यादा बल लग, लगाना पड़ता है किक इस किक के माध्यम से। तो चलिए पहले हम इसको बताते हैं कि किस तरह से हमें इसका जो है tappet setting करने के लिए इसका टाइमिंग कैसे हम मिला सकते हैं बिना किसी जगह पे खोले या बिना कुछ भी किए हुए। तो सबसे पहले हमें ऐसे आना है यहाँ पे इसके इसके पास। तो सबसे पहले आपको ऐसे करके एक बार में पूरा ऐसे एक बार ऐसे प्रेस करना है। तो हमने इसको प्रेस कर लिया और दोबारा से हमको क्या करना है, धीरे धीरे ऐसे देख लीजिए, ऐसे किया हमने यहाँ से एकदम से ऐसे जब आप करेंगे धीरे धीरे करके देख लीजिए अभी बहुत ही ज़्यादा हार्ड है, देख लीजिए यहाँ पे फ्री हो गया। तो यहाँ से जिस तरह से आपका फ्री हुआ इसी तरह से आपको देखना है। तो चलिए फिर से मैं करता हूँ।
ऐसे करना है पूरा। चलिए एक बार पूरा मैं कर देता हूँ, बहुत ही बल लगाना पड़ रहा है और ऐसे धीरे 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 करना है आपको। अभी यहाँ पे देख लीजिए एकदम से नीचे जब जाएगा आपका, जब कम अच्छे से आ जाएगा टाइमिंग पे, तो क्या होगा कि आपका यहाँ पे किक जो ढीला होता चला जाएगा। एक बार पूरा टाइट दबाइए पूरा फुल, दूसरी बार में आप धीरे धीरे करके बल लगाइए और जहाँ पे एकदम ढीला होता जाए आपका टाइमिंग पे जब होता जाएगा तो ढीला होता चला जाएगा। तो आपको चेक करने के लिए उधर आप मैग्नेट साइड से भी आप चेक कर सकते हैं और वहाँ से अगर ना चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से आप चाहें तो यहाँ से जो है इसका कैप जो है खोल के यहाँ से भी चलिए चेक करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज हमें इस तरह से देखना, देख लीजिए यहाँ पे जो है हमारा ये जो है अभी यहाँ पे हिल रहा है नहीं, और उसको हमने चेक किया है। तो इसको मैं अभी यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट करूँगा, इतना ही हमको रखना है यहाँ पे टाइपिट का गैप, कि जिससे कि आपका साइड प्ले रहे, ऊपर नीचे प्ले ज़्यादा नहीं रहना है। अगर ऊपर नीचे प्ले रहेगा जिससे इंजन का साउंड भी होता है और जो क्या होता है कि इंजन के साउंड करने के साथ साथ आपका यहाँ पे जो प्रॉब्लम होता है गाइज कि जो है आपका यहाँ पे किक भी हार्ड पड़ जाता है। तो इस तरह से बाइक में आपको सॉल्यूशन करना है। बाकी आपने किस तरह से टैपेट इसका सेटिंग किया जाता है इसका वीडियो नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे जाके देख सकते हैं कि इसका टैपेट किस तरह से एडजस्ट किया जाता है। बाकी इसमें मैं टैपेट का आपको सेटिंग नहीं बताऊंगा, अगर आप लोग बोलेंगे तो फिर से मैं दूसरा वीडियो बना दूंगा। बाकी हमने ऑलरेडी बनाया हुआ है तो मैं नहीं चाहता कि एक ही वीडियो मैं बार बार रिपीट करूँ। तो इसको हमें इस तरह से करके इसका गैप को हमको यहाँ कर लेना है जो यहाँ पे थोड़ा सा है। और यहाँ पे आपको चेक करने के लिए इस, इस पलक को खोल के कुछ इस तरह से आपको छोटा सा पेचकस की मदद से आप ऐसे ऊपर जब करेंगे तो यहाँ पे पिस्टन जो है यहाँ पे टाइमिंग बनाने के लिए यहाँ पे टॉप पे आ जाएगा। तो ऐसे करेंगे ऊपर ही आपको पिस्टन मिलेगा, ऐसे करेंगे थोड़ा सा जाएगा नहीं, पेचकस थोड़ा सा रह जाएगा ऐसे, नहीं तो अगर जब पिस्टन पीछे रहता है तो इसको आप डालेंगे तो चला जाएगा, पेचकस ऐसे ही चला जाएगा। तो इस तरह से आप टाइमिंग इसको मिला सकते हैं। तो इस बाइक में इस तरह से प्रॉब्लम आने का सिर्फ एक ही रीज़न होता है, या तो आपका यहाँ पे किक जो है यहाँ पे टाइमिंग टैपेट के यहाँ पे प्रॉब्लम हो तब हार्ड पड़ेगा, या तो बाइक आपकी तब भी आपके यहाँ पे जो है आपका टाइट पड़ेगा, हार्ड पड़ेगा। कि रीज़न और जो है दूसरा है कि जैसे नई बाइक अभी है, जिन बाइकों में नया रहता है किक ज़्यादा यूज नहीं होता उसमें भी ये थोड़ा प्रॉब्लम करता है, क्योंकि जितना ये जो है भी यहाँ पे किक स्प्रिंग वगैरह लूज नहीं होता है, जिस वजह से बाइक जब आप स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं बहुत बल लगाना पड़ता है। जिन बाइकों में सेल्फ नहीं है उन बाइकों का तो लूज होता है, क्योंकि बार बार आप उसको यूज कर रहे हैं तो वो लूज होता चला जाएगा। लेकिन जिन बाइकों में अगर आप फर्स्ट टाइम उसको जैसे आप किक मार रहे हैं और ज़्यादातर सेल्फ यूज होता है तो इस कंडीशन में ये टाइट रहेगा। और दूसरा जो होता है क्लच प्लेट का, अगर जो यहाँ पे आप घिस जाएगा, क्लच प्लेट आपका यहाँ पे ख़राब हो जाएगा, उस कंडीशन में भी आपका थोड़ा सा जाम चलेगा और जाएगा नीचे, जब जाएगा तो आपको स्टार्टिंग भी प्रॉब्लम करेगा और नीचे जाके आपका स्लिप कर जाएगा, आपको ऐसे आधे पे जाके अटक जाएगा। अगर इस तरह से अगर आपकी बाइक में प्रॉब्लम हो तो इसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, अपने चैनल पे अपलोड किया है कि किस तरह से इसको अगर किक आपका स्लिप करें तो उसका जो वीडियो आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में है कि उस तरह की प्रॉब्लम को आप समझ सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपकी बाइक का किक स्लिप कर रहा है, आधे पे जाके रुक जा रहा है और बाइक आपका टाइट हार्ड नहीं ले रहा है स्टार्टिंग के मामले में, तो स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो इस तरह की आपको जानकारी उस वीडियो में दिया गया है कि उसको देख के इस तरह का हंड्रेड परसेंट आप खुद मैकेनिक हैं तो आपके लिए आसान है। अगर आप मैकेनिक नहीं हैं तो भी आप उस वीडियो को देख के आपको कम्प्लीटली उसको काम कर सकते हैं। तो I hope इस वीडियो का बनाने का मकसद हमारा था कि आपको जानकारी देना कि कहाँ से ये इस तरह का प्रॉब्लम आता है। हमारा बताने का मकसद यही था कि आप उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपकी बाइक में इस तरह से प्रॉब्लम आए तो आप टैपिट को आराम से एडजस्ट करिए, थोड़ा सा टाइट कर दीजिए। यहाँ पे जहाँ से आपका टैपिट लूज पड़ रहा है, लूज ना करके आपको वहाँ पे थोड़ा सा आपको थोड़ा सा टाइट कर देना है, सेट कर देना है, दोनों नीचे ऊपर दोनों करके। तो इसको हमने चलिए इसको कर लिया है और मैं आपको दिखाऊंगा आगे आगे वीडियो में जो भी कुछ हो आपका क्वेश्चन और उसका जो जो भी वीडियो होगा मैं आपके लिए अच्छे से बनाऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा। तो I hope video पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। साथ में चैनल पर पहली बार आए फ्रेंड्स तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको आगे भी बाइक से रिलेटेड वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching.